साथियों, मैं हूँ आपकी अपनी प्राची अधिकारी। दोस्तों, कंगना रनावत की शूटिंग चल रही थी। कांग्रेस के कार्यकर्ता अपने नेता के साथ, वहाँ के जो लोकल नेता थे उनके साथ, सुखदेव पासी के साथ पहुँचे और उन्होंने वहाँ पर हंगामा करना शुरू कर दिया और फिर ऐसा हुआ कि पुलिस को लाठी चार्ज करना पड़ा क्योंकि एक महिला के सम्मान की बात थी। देखिए, आपके वैचारिक मतभेद हो सकते हैं, आपको ज़रूरी नहीं है कि कोई अच्छा ही लगे। ऐसा भी नहीं है कि कंगना की हर बात से मैं सहमति होती हूँ। मैं हर बार ये कहती हूँ कि कोई भी अगर राष्ट्रवाद वादी है, वो राष्ट्र को छोड़कर, मतलब राष्ट्र की बातों को छोड़कर उसकी अगर पर्सनल लाइफ है या कोई और बात है, ज़रूरी नहीं मैं उनकी हर बात से सहमत हूँ, लेकिन जब राष्ट्र की बात उठाने वाले लोगों की बात होती है तो मैं उनके साथ खड़ी रहती हूँ या कोई जायज़ बात होती है। पहले तो मैं फेमिनिज्म का कार्ड भी नहीं खेलती हूँ, ये भी आपको बता दूँ, लेकिन अगर कोई महिला आत्मसम्मान से अपना काम कर रही है और उसके काम में अड़ंगा डालना केवल इस मानसिकता से क्योंकि वह एक पार्टी की विचारधारा या एक राष्ट्रवादी विचारधारा को फॉलो करती है, तो यह गलत है। अगर वो कांग्रेसी विचारधारा को फॉलो करती या वो कांग्रेस के विषय में कोई अच्छी बात करती तो आप कांग्रेसियों को उससे कोई दिक्कत नहीं होती। आपका मनुस्थिति को मैं समझ सकती हूँ कि कितने निचले स्तर पे आप लोग हैं। आप कहते हैं आइटम करने वाली आइटम गर्ल। पहली बात तो ये बता दूँ, कंगना ने जो भी ट्वीट करा आपको जवाब दिया, यह बात सौ आने सत्य है, सत्य है कि कंगना पूरी इंडस्ट्री में इसलिए लोगों की आँखों, लोगों की दुश्मन बनी, लोगों की आँखों में चुभी, क्योंकि उसने खान बंधुओं का की आइटम गर्ल होने से इनकार कर दिया। वो मल, मलाइका वो, वो, वो मलाइका अरोरा खान की तरह ना उनके घर की बहू बन के नाची, ना उनके इशारों पर नाची। हाँ, वह जब बच्ची थी, जब वो छो, छोटी थी, उनसे कुछ गलतियाँ हुई जो कि उन्होंने जानबूझ के नहीं करी या जानबूझ के करी भी तो वो एक कम आयु की थी, उनसे कई चीज़ें ड्रग्स के एवज में करवाई गई। वो उनका एक पुराना इतिहास है, वो उनका एक पुराना कल है जिसे छोड़कर वो आगे बढ़ चुकी हैं। कांग्रेस के दिग्विजय जो हैं वो कहते हैं कि वो कंगना को नहीं जानते। कौन कंगना? हाँ दिग्विजय, क्यों जानोगे तुम इतनी बड़ी अभिनेत्री को, तुम क्यों जानोगे? राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित अभिनेत्री को तुम क्यों जानोगे? तुम तो केवल एनडीटीवी की सेकंड शादी डॉट कॉम की अमृता रा, राय को जानोगे, उसको तुम 600 करोड़ का कॉन्ट्रैक्ट दोगे डीडी डीडी नेशनल का, डीडी डीडी न्यूज़ का, वो चैनल का दोगे? तुम जैसों की तो जाँच होनी चाहिए कि तुम ऐसे ये जो संपत्तियों पे अपनी बीवी को, कैंसर से पीड़ित बीवी को छोड़कर दूसरी औरत, अपने से आधी उम्र की औरत को विवाह करने वाला, चक्कर चलाने वाला आदमी जिसके खुद के संस्कार नहीं है, वो कहता है कौन कंगना, कौन राजपूत, तुम तो राजपूतों के नाम पे धब्बा हो, तुम कौन से अच्छे हो, ठीक है। लेकिन कंगना का जो भी पुराना इतिहास रहा, जो भी उसका पुराना कल रहा, वो अपने कड़वे सच का अनुभव हम युवा वर्ग को इसलिए बताती है क्योंकि वह चाहती है कि ऐसा ना हो कि हमारे, हमसे कोई, हम किसी की चकाचौंध को देख के बहकें या हम इंडस्ट्री की सच्चाई को ना समझे। कोई अगर आपको अपनी, अपने बुरे कल की बात बता रहा है या अपनी कोई पुरानी, पुराना पास्ट बता रहा है, कोई हिस्ट्री बता रहा है अपनी, वो इसलिए नहीं बताता कि आप बैठ के उसका मखौल उड़ाएँ, उसको अंट बातें कहें, उसको गंदे नाम लें। वो इसलिए बताता है कि आपके आ, आ, हमारे जो आने वाले छोटे लोग हैं या हम आपके जो छोटे लोग हैं, आपसे जो छोटे हैं, जूनियर्स हैं, वो सीखें जो इंडस्ट्री में स्ट्रगल कर रहे हैं कि किस प्रकार के लालच दिए जाते हैं या किस प्रकार से ड्रिंक्स में चीज़ें मिलाई जाती हैं या किस प्रकार से आपको लालच दे के झूठ बोला जाता है और आपके भविष्य को बर्बाद किया जाता है और किस प्रकार से आपका शोषण किया जाता है, उससे आप बच सकें। अगर कंगना ने इस प्रकार की बातें बताई तो उसने इसलिए नहीं बताई कि उसके खिलाफ आप अभद्र टिप्पणियां करेंगे, अंटशंट बोलेंगे। आइटम नंबर, आइटम नंबर कौन होता है? आइटम नंबर जो अपनी जो आइटम करता है फिल्म में, और वो भी कोई बुरा नहीं है, लेकिन कंगना ने उससे मना करा। अरे डांस करना कोई बुरा नहीं है, लेकिन आप किस स्टेज पे कर रहे हैं ये देखा जाता है। हीरा मंडी में डांस नहीं करती है वो, फिल्म इंडस्ट्री में 200-400 लोगों के सेट पे डांस करती थी, ठीक है, और स्वाभिमान से डांस करती थी। पहली हीरोइन है बॉलीवुड की जिसने बड़े बड़े खान और कुमार्स को कपूर्स को पंगे लिए और अकेले हीरोइक फिल्में करी, रानी लक्ष्मीबाई तक का किरदार करा, जो सनातन धर्म के चीजों को जगाया। ठीक है, मैं उसकी हर बात से वो इत्तेफाक नहीं रखती, लेकिन अकेले एक फिल्म एक्ट्रेस होते हुए अपने बलबूते पे फिल्म चलाना, चाहे वो क्वीन जैसी मूवी हो, एंटरटेन प्योर एंटरटेनमेंट वाली मूवी हो, कंगना एक प्योर एंटरटेनर है, समझे। वो अपने बलबूते पर फिल्म को चलाने की औकात रखती है। लेकिन दिग्विजय, तुम्हारा राजकुमार तो आप जो तुम्हारा शहजादा है, एबनॉर्मल शहजादा पपुआ, जो विश्व में पपुए के नाम से जाना जाता है, वो पपुआ तो अपने दम पर एक पार्टी नहीं चला सकता, वो तो अपने दम पे एक लोकसभा में सीट जीत के नहीं आ सकता, वो तो अपने दम पर एक स्पीच नहीं बोल सकता। जितना जितना रटाया जाता है उतना बोलता है, बाकी अगर उससे आउट ऑफ द कॉन्टेक्स्ट सवाल पूछ लिया जाए तो भूला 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 ऐसे पागलों वाली हरकतें करता है। उसको उसको पूछो ना, अरे शर्म आती है मुझे तुम लोगों की मानसिकता पे, जिनकी पार्टी की अध्यक्षता, अध्यक्ष जो है वो एक महिला है, सोनिया गांधी, सोनिया नकली गांधी, पता नहीं गांधी कैसे लिखते हैं, बाप स्टीवन, स्टीफन ससुर ये आपका फिरोज गांधी, और पता नहीं कैसे गांधी बन गए, मुझे तो पूरा परिवार समझ में नहीं आता। अगर मैं प्राची गांधी लिख लूँ तो बुरा मत मानना, क्योंकि मेरा मेरी मेरी माँ अगर भगवती सिंह असगोला हो सकती हैं और मेरे पिता अगर शोभन सिंह अधिकारी हो सकते हैं, तो मैं क्यों नहीं प्राची गांधी हो सकती भाई? कहीं से भी, कहीं से भी करो, मेरी मर्जी, मैं गांधी बन सकती हूँ। हाँ, ये बात जरूर है, आइटम क्या होता है, जो आइटम जिस जिस नजरिए के आइटम को आप बोलते हैं, नाचने वाली बोलते हैं, नाचने वाली वो होती है जो बारों में नाचती है। वो कुछ याद आया बाहर से, इटली से लेके लंदन के बाहर तक कोई नाचता था तो वो निचले स्तर का नाचना होता है। हालांकि वो भी एक मेहनत है बेचारों की, लेकिन नाचने का जो मंच है, एक जैसे हीरा मंडी का मंच होता है जहाँ पर, जहाँ के लोगों के की भाषा कांग्रेस बोलती है, एक मंच वो होता है जो बार का होता है जहाँ बार बालाएं डांस करती है। बार बाला से याद आया, कोई एंटीनो, Antonio mayno थी, वो नाचा करती थी, किसके साथ नाचा करती थी, कोई वाडरा था, उसकी माँ भी वहाँ शराब बेचा करती थी। फिर अचानक से उनको एक लड़की मिली बड़े परिवार की, नामी ग्रामी भारत के परिवार की, फिर लड़की की शादी उससे हो गई। अचानक से उनके घरों की, घरों, घर परिवार के लोगों की मृत्यु कभी एक्सीडेंट में हो गई तो कभी वो पंखे से लटके हुए मिले। हाँ, कभी याद आया कुछ कांग्रेस वालों को? नहीं आया होगा। एंटीनो माइनो, सॉरी, सोनिया गांधी से पूछ लेना। तो इसलिए दूसरे की बेइज्जती करने से पहले अपनी गिरवान में झांको, तुम अपने बलबूते पे क्या कर सकते हो। तुम्हारा तो पूरा कुनबा जो है एक नंबर का ढकोसलेबाज, झूठे और मक्कार लोग भारत को सत्तर सालों से लूटते हुए आए, अंग्रेजों की चाटुकारिता करी और ये कहते थे कि हम एक्सीडेंटल हिंदू हैं, हाँ, लेकिन हम अंदर से मुसलमान हैं। इस तरह के भारत को विभाजित करने वाले दो कौड़ी के लोग और वहां जाके बाबर की समाधि पर रोने वाली पार्टी, जिसकी खुद की महिलाएं, परिवार की महिलाएं, जो विदेशी महिला तुम्हारी अध्यक्ष है, जो विदेशी महिला के तुम गुलाम हो, इससे पहले जो इंदिरा गांधी थी जो मुसलमान बन चुकी थी, जिन्होंने निकाह पढ़ा था, वो बाबर की कब्र में हाथ धो, कम से कम उन्हीं लोगों का ही तुम सलामी दे देते हो, उन्हीं के उन्हीं के कारण चुप हो जाते किसी महिला पे अभद्र टिप्पणी करने से पहले। इसलिए कंगना के बारे में बोलने से पहले या किसी भी महिला के बारे में बोलने से पहले अपने अंदर झांको। और दिग्विजय, तुम पे तो मुझे हंसी आती है, तुम कह रहे हो तुम कंगना को नहीं जानते। हाँ, तुम क्यों जानोगे बड़ी अभिनेत्रियों को, तुम तो जानोगे सेकंड शादी डॉट कॉम वाले, एन डी टी वी वालों को, क्यों, है ना। चलो, इसलिए कांग्रेस वालों कभी इतनी बकवासें ना करो। ये भारत देश है जहाँ महिलाओं का सम्मान होता है, इज्जत से रोटी खाने वाले का सम्मान होता है। हाँ, यहाँ पर जो नाचने वाली है ना, वो किस मंच में नाच रही है ये होता है। डांस मुझे भी पसंद है, लेकिन हर जगह नाचना नहीं। मेरे काम में या मेरा मन हो तो अपने घर में या अपने भाइयों के साथ किसी पार्टी में या अपने सगे संबंधियों के साथ इंजॉय करने के लिए, पार्टी करने के लिए। वो पार्टी नहीं जो तुम करते हो शराब और शबाब की। घरेलू घर में नाचना या अपने प्रोफेशन के लिए डांस करना, सिचुएशनल डांस, गाने के हिसाब से डांस, ये होता है। पर जो तुम्हारी Antonio mayno वो डांस करती थी वो या मुजरा करती थी, वो डांस में इज्जत नहीं है। स्टैंडर्ड का फर्क है ना। जय जय हिंद, जय जय भारत। अगली बार से जबान संभाल के। छतरानी है वो चीर देगी।